इस वीडियो में हम लोग Diksha JS TPD advance course 2 के अंतर्गत समझ से पढ़ने की रणनीतियाँ भाग दो के आकलन प्रश्नों को हल करने का प्रयास करेंगे। आप मेरे साथ बने रहें ताकि आपके सभी प्रश्नों के जवाब सही हो सके। तो पहला प्रश्न है, दीपिका जी ने बच्चों के लिए बाल मजदूरी से जुड़ा एक गद्यांश चुना और उससे जुड़ा एक प्रश्न दिया। तुमने एक बच्चे के बारे में पढ़ा जो एक होटल में बर्तन धोता है। तुम्हारे अनुसार उसे स्कूल जाते बच्चों को देखकर कैसा महसूस होता होगा? आपके अनुसार यह समझ से पढ़ने के किस स्तर से जुड़ा प्रश्न है? आप एक ही विकल्प चुन सकते हैं। पहला विकल्प है, यह अनुमानिक स्तर का प्रश्न है क्योंकि बच्चों को गद्यांश की विषय वस्तु के बारे में अंदाज़ा लगाना है। अगला, यह अनुमानिक स्तर का प्रश्न है क्योंकि बच्चों को अपने पूर्व अनुभवों के अनुसार पात्र की भावनाओं के बारे में अनुमान लगाना है। तीसरा, यह मूल्यांकन स्तर का प्रश्न है क्योंकि बच्चों को गद्यांश के बारे में अपनी राय देनी है। चौथा, यह मूल्यांकन स्तर का प्रश्न है क्योंकि बच्चों को गद्यांश का सार लिखना है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है दो। सबमिट करेंगे, बिल्कुल सही जवाब। जारी रखें पर क्लिक करेंगे। प्रश्न संख्या दो, निम्न में से कौन सी गतिविधियाँ किसी यात्रा का विवरण पढ़ने से पहले छात्रों को करवाना सही रहेगा? आप एक से अधिक विकल्प चुन सकते हैं। पहला, विवरण में आए सभी नए शब्दों का अर्थ याद करना। दूसरा, विवरण के शीर्षक, चित्र आदि को देखते हुए विषय वस्तु का अंदाज़ा लगाना। तीसरा, अपने किसी यात्रा के विवरण से जुड़े अनुभवों को कक्षा में बांटना। तो इस प्रश्न का सही जवाब है दो और तीन। सबमिट करेंगे, बिल्कुल सही जवाब है। जारी रखे पर क्लिक करेंगे। प्रश्न संख्या तीन, राजू ने पेयजल की कमी नाम के एक लेख को पढ़कर कहा, मैंने कल अखबार में भी इस मुद्दे के बारे में पढ़ा था। पास ही के इलाके में कुछ लोगों के घर काफ़ी गंदा पानी आता है, जिसके कारण लोग बीमार पड़ रहे हैं।
आपके अनुसार यह कहते हुए राजू किस रणनीति का प्रयोग कर रहा है? आप एक से अधिक विकल्प चुन सकते हैं। पहला है पूर्वावलोकन, अगला पाठ की संरचना पहचानना, तीसरा संदर्भ स्थापित करना, अंतिम पाठ से संबंधित संबंध बनाना। तो इस प्रश्न का सही जवाब है चौथा। सबमिट करेंगे, बिल्कुल सही जवाब है। जारी रखे पर क्लिक करेंगे। ज्योति जी किसी ऐतिहासिक या सांस्कृतिक पाठ को पढ़ाने से पहले उसके लेखक और उनकी ज़िंदगी के बारे में अपनी छात्रों से चर्चा करती हैं। इतना ही नहीं, वह पाठ के समय काल और जगह के बारे में भी उनसे बातचीत करती हैं। आपको क्या लगता है, ऐसा करने से क्या होगा? आप एक ही विकल्प चुन सकते हैं। छात्र पाठ के संदर्भ को समझ पाएंगे। छात्र एक लेखक के लिखे और पाठ पढ़ने में दिलचस्पी लेंगे। पाठ का सार लिखने में मदद मिलेगी। तो इस प्रश्न का सही जवाब है एक। सबमिट करेंगे, बिल्कुल सही जवाब है। जारी रखे पर क्लिक करेंगे। आपके अनुसार पाठ का ग्राफिक ऑर्गेनाइजर तैयार करने के लिए छात्रों को क्या करना जरूरी है? आप एक से अधिक विकल्प चुन सकते हैं। पाठ को सरसरी तरह से पढ़ना, दूसरा मुख्य तथ्यों, घटनाओं आदि को पहचानना और रेखांकित करना, तीसरा पाठ की संरचना को पहचानना। तो इस प्रश्न का सही जवाब है दो और तीन। सबमिट करेंगे, बिल्कुल सही है। जारी रखे पर क्लिक करेंगे। आपके अनुसार पाठ पढ़ने के बाद बच्चों को निम्न में से कौन सी गतिविधियां करवाई जा सकती हैं? आप एक से अधिक विकल्प चुन सकते हैं। पहला, पाठ के बारे में अपने विचार रखना। दूसरा, पाठ की संरचना पहचानना। तीसरा, पाठ का सार लिखना। चौथा, पाठ से जुड़े प्रश्न उत्तर याद करना। तो इस प्रश्न में सही जवाब होंगे एक, दो और तीन। सबमिट करेंगे, बिल्कुल सही जवाब है। जारी रखे पर क्लिक करेंगे। प्रश्न संख्या सात, एक शिक्षक बच्चों को पाठ पढ़ने से पहले, पढ़ने के दौरान और पढ़ने के बाद अपने विचार लिखने को कहते हैं और फिर उन्हें अपनी साथी के विचारों से तुलना करने को कहते हैं।
आपके अनुसार यह गतिविधि किस रणनीति को विकसित करेंगी? आप एक ही विकल्प चुन सकते हैं। पहला, पाठ से संबंध बनाना। दूसरा, पाठ की संरचना पहचानना। तीसरा, संश्लेषण। चौथा, पाठ में छिपे निष्कर्ष निकालना। तो इस प्रश्न का सही जवाब है तीन। सबमिट करेंगे, बिल्कुल सही जवाब है। जारी रखे पर क्लिक करेंगे। नीचे कुछ प्रश्न दिए गए हैं और उनके साथ रणनीति का नाम। सही प्रश्न और उससे संबंधित रणनीति की जोड़ी चुनें। आप एक से अधिक विकल्प चुन सकते हैं। पहला, कहानी में अम्मा का अजमल से क्या संबंध होगा? छिपे निष्कर्ष निकालना। दूसरा, मैं छोटी हूँ नाम की कविता में किस तरह की भावनाओं की बात की गई है? पाठ की संरचना पहचानना। तीसरा, क्या तुम्हारे गांव में कभी मेला लगा है? किस तरह के खेल मेले में दिखाए जाते हैं? पाठ से जुड़े पूर्व ज्ञान को सक्रिय करना। तुम्हारा लेखक के दृष्टिकोण के बारे में क्या विचार है? पाठ के बारे में राय देना। तो इस प्रश्न का सही जवाब है एक, तीन और चार। सबमिट करेंगे, बिल्कुल सही जवाब है। जारी रखे पर क्लिक करेंगे। पिंकी रेल यात्रा के विवरण से जुड़ा पाठ पढ़ते हुए पाठ से संबंध बनाने की रणनीति का प्रयोग कर रही है। पाठ पढ़ते हुए उसने सोचा कि उसका, उसको रेल यात्रा करने में किस किस तरह की परेशानियां आती हैं। आपके अनुसार वह किस स्तर पर पाठ से संबंध बना रही है? आप एक ही विकल्प चुन सकते हैं। पाठ का स्वयं के साथ संबंध, दूसरा पाठ की दुनिया के साथ संबंध, तीसरा पाठ का दूसरे पाठ के साथ संबंध और अंतिम विकल्प है पाठ का लेखन के साथ संबंध। तो इस प्रश्न का सही जवाब है भाग एक। सबमिट करेंगे, बिल्कुल सही जवाब है। जारी रखे पर क्लिक करेंगे। तो इतने ही प्रश्न थे इस भाग में। आप एक बार पढ़ लें ताकि आप सभी प्रश्नों के जवाब सही सही दे सकें। धन्यवाद।